हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है Chanda Ka Ghar और यहाँ अभी सुबह का टाइम है। सोनम, सोनम की मम्मी और सोनम के पापा अभी सो रहे हैं। चलिए देखते हैं आगे की कहानी में क्या होता है। और यहाँ सोनम सपना देख रही होती है। अरे अरे मेरा गिफ्ट, अरे हाँ चिंकी मेरा गिफ्ट दो ना, तुम कहाँ पर रह गई लेकर मेरा गिफ्ट? अरे हाँ पापा भी मुझे गिफ्ट देने वाले हैं। और यहाँ सोनम के सारे दोस्त भी आ जाते हैं। अरे चिंकी चलो चलकर देखते हैं कि सोनम ने अपना गिफ्ट खोला कि नहीं। वैसे तो मुझे मालूम है कि उसको मेरा ही गिफ्ट सबसे अच्छा लगा होगा। <laughs> मेरा गिफ्ट सबसे अच्छा होगा। अरे अरे कुछ भी। <laughs> तुम्हें पता है राहुल, मैं उसकी बेस्ट फ्रेंड हूँ और मुझे पता है उसे क्या चाहिए। हाँ, पता है क्या चाहिए, देख लेना उसे सबसे अच्छा मेरा ही गिफ्ट लगेगा। <laughs> चलो चलकर देखते हैं। अरे हाँ राहुल, मुझे तो लगता है सोनम ने अभी अपना गिफ्ट ही नहीं खोला होगा, वरना वो हम सबको बुलाती। और देख लेना मेरा गिफ्ट उसे सबसे अच्छा लगेगा। मेरे गिफ्ट के सामने तुम सबका गिफ्ट एकदम फीका है। अरे नहीं चिंकी, तुम झूठ बोल रही हो, देखना मेरा गिफ्ट उसे सबसे अच्छा लगेगा। अरे नहीं, मेरा गिफ्ट अच्छा लगेगा उसको। अच्छा चलो चलकर ही देख लेंगे। अरे वैसे सोनम तो बहुत ही ज्यादा बेवकूफ है, उसने अपना गिफ्ट अभी तक नहीं खोला। मैं होता तो खोल वोल कर बैठ भी जाता। अच्छा चलो चलो चलते हैं। और यहाँ पर सभी लोग सोनम के घर पहुंच जाते हैं। अरे सोनम, अरे ये क्या, सोनम तो अभी तक सो रही है। ये लड़की भी ना अपना गिफ्ट बिना खोले कैसे नींद धड़ंग सोई हुई है, अब इसे जगाना होगा। अरे हाँ चिंकी जाकर जगाओ, ये तो बहुत ही बड़ी पागल है, अभी तक अपना गिफ्ट नहीं खोला उसने, मुझे तो रुका ही नहीं जाता। <laughs> अब जाओ जल्दी जगाओ उसे। अरे हाँ रुको मैं जा रही हूँ। जब देखो ये राहुल मेरे ऊपर ठोस जमाता रहता है। अरे चिंकी कुछ बोला क्या तुमने? हाँ बड़ी आई मुझे बोलने वाली। अरे सोनम उठो जल्दी, देखो सुबह हो गई है, जल्दी से अपना गिफ्ट खोलो ना, हम सब आए हैं तुम्हारा गिफ्ट देखने के लिए, उठो अभी अब जल्दी। अरे हो, अरे ये क्या सुबह हो गई है। अरे हाँ सोनम सुबह हो गया, चलो जल्दी अपना गिफ्ट खोलो ना, हम सबको देखना है। अरे हाँ मुझे भी अपना गिफ्ट देखना है, चलो मैं जल्दी से उठती हूँ और अपना गिफ्ट अनबॉक्स करती हूँ। मुझे कल रात को बहुत ही नींद आ रही थी, इसलिए बिना गिफ्ट खोले ही मैं सो गई। चलो उठती हूँ। <laughs> और यहाँ राधा भी आ जाती है। अरे क्या करूँ, मैं तो कल गिफ्ट देना ही भूल गई थी सोनम को। देख लेना वो देखेगी तो बहुत ही ज्यादा नाराज हो जाएगी। चलो अच्छा रहेगा कि अगर उसने अपना गिफ्ट ना खोला होगा, उसी के बीच में रख दूंगी, सोनम को तो पता भी नहीं चलेगा। चलो जाती हूँ। चलो चलो श्याम। अरे चलो अच्छा है कि आखिर ये लड़की उठ तो गई। चलो सोनम अब जल्दी टाइम वेस्ट मत करो, जल्दी से अपना गिफ्ट खोल कर दिखाओ हमें, हमें और भी बहुत ही ज्यादा काम है, चलो जल्दी।
अरे हाँ राहुल, तुम भी ना कैसे चिल्ला रहा है, देखो तो। चलो मैं जाती हूँ जल्दी से। अरे सोनम, मुझे पता है कि मेरा गिफ्ट सबसे ज्यादा अच्छा होगा, लेकिन हाँ इन सबका गिफ्ट खोलना तो थोड़ा बहुत तारीफ कर देना, ठीक है ना? हाँ, वरना चिंकी नाराज हो जाएगी। अरे कुछ भी राहुल, देखना चिंकी का गिफ्ट सबसे अच्छा होगा। अरे बच्चों, तुम सब इतने सुबह सुबह यहाँ पर जरूर गिफ्ट देखने के लिए आए होंगे, लेकिन देखो ना सोनम ने तो अपना गिफ्ट अभी तक नहीं खोला है। सोनम रात को बहुत ही ज्यादा थक गई थी, वरना भला वो गिफ्ट थोड़ी ना ऐसे ही रखा रहने देती। <laughs> वैसे देखा जाए तो कितना ज्यादा गिफ्ट है, खोलते खोलते कहीं रात ना हो जाए। <laughs> अच्छा ठीक है मम्मी, चलो चलो जाकर खोल कर देखती हूँ कितना ज्यादा गिफ्ट है। <laughs> मैं बहुत ही ज्यादा खुश हूँ। चलो एक काम करती हूँ, पहले पापा को भी जगा देती हूँ, वो भी मेरा गिफ्ट देखेंगे। पापा पापा आप कहाँ पर हैं? अरे ये तो अभी तक सो रहे हैं, उठिए पापा। अरे देखना सोनम को तो मेरा ही गिफ्ट सबसे अच्छा लगेगा। <laughs> और फिर वहाँ राधा भी आ जाती है। अरे चलो जाती हूँ जल्दी से। अरे वाह, सोनम ने तो अपना गिफ्ट नहीं खोला है। अरे राधा तुम यहाँ पर इतनी सुबह सुबह, क्या बात है? और ये गिफ्ट? अरे हाँ दीदी देखिए ना, मैं कल सोनम को गिफ्ट देने ही भूल गई, घर पे ही छोड़ दिया था गिफ्ट। अरे राधा तुम भी ना, सोनम ने तो अभी एक भी गिफ्ट नहीं खोला है। अरे हाँ राधा अभी तक नहीं खोला, तुम जाकर रख दो उनके बीच में ही अपना गिफ्ट। अरे हाँ दीदी मैं जाकर रख देती हूँ, वरना सोनम को पता चलेगा तो बहुत ही ज्यादा नाराज हो जाएगी। <laughs> सोनम को तो नहीं पता चलेगा। अरे ये राधा भी ना। अच्छा चलो चलो बच्चों, आकर बैठ जाओ सब लोग, फिर बैठ कर देखना अच्छे से कितना ज्यादा गिफ्ट है, तुम सब खड़े खड़े थक जाओगे। <laughs> अच्छा ठीक है आंटी, आते हैं। अरे सोनम बेटा, हाँ हाँ क्यों नहीं, मुझे भी देखना है तुम्हें कितने सारे गिफ्ट मिले हैं और सबसे अच्छा गिफ्ट कौन सा लगता है तुम्हें। वैसे मुझे तो मालूम है तुम्हें मेरा ही गिफ्ट सबसे अच्छा लगेगा। चलो चलते हैं। और यहाँ पर सभी एक साथ गिफ्ट देखने के लिए बैठ गए हैं। अरे वाह, सोनम को तो बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा कि मैंने उसका गिफ्ट बाद में रखा है। <laughs> काश कि श्याम के पापा भी होते, कितना अच्छा होता। वैसे राधा मुझे बहुत ही अच्छा आइडिया है, क्यों ना हम सोनम को बोलते हैं कि वो गिफ्ट पहचाने कि किसने दिया है उसे। अरे वाह दीदी, ये तो बहुत ही बढ़िया आइडिया है, लेकिन मुझे तो लगता है वो पहचान लेगी किसने कौन सा गिफ्ट दिया है। अरे हाँ राधा, चलो देखते हैं। अरे क्या मम्मी आप भी ना, मुझे तो एकदम अच्छे से पता चल जाएगा कि किसने कौन सा गिफ्ट दिया है। अरे हाँ सोनम, लेकिन मेरा वाला तुम्हें बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा। <laughs> अच्छा ठीक है पापा, देखेंगे कि मुझे पता चलता है कि नहीं। वैसे मुझे तो सब पता है कि कौन कौन सा गिफ्ट दे सकता है। <laughs> चलो पहले मैं देखती हूँ, पहले कौन सा खोलूँ, ये तो बहुत ही सारे हैं। हाँ चलो यही वाला देखती हूँ। चलो आखिर क्या है इसके अंदर, क्या हो सकता है? अरे लेकिन आखिर ये किसने दिया होगा? अरे वाह, इसके अंदर तो बैग है। <laughs> अरे वाह, मुझे तो बहुत ही ज्यादा पसंद है नए नए बैग, लेकिन ये कौन दे सकता है?
अरे हाँ, ये तो चिंकी ने दिया होगा। <laughs> उसे पता है कि मुझे बैग बहुत ही ज्यादा पसंद है। तुमने दिया है ना चिंकी? अरे वाह सोनम, मुझे पता था कि तुम पहचान लोगे कि ये मैंने दिया है। आखिर मैं तुम्हारी बेस्ट फ्रेंड जो हूँ। देखा दोस्तों तुमने, सोनम मुझे कितने अच्छे से पहचानती है। <laughs> अरे हाँ चिंकी, तुम तो मेरी सबसे अच्छी दोस्त हो। चलो ये तो बहुत ही अच्छा, अब इसे रख देती हूँ। अब दूसरा गिफ्ट खोलती हूँ, कौन सा खोलूँ? अरे हाँ चलो ये वाला खोलती हूँ। ये किसने दिया होगा? चलो देखती हूँ कि आखिर इसके अंदर क्या है। अरे अरे इसमें तो मेरा नाम लिखा है और ये राइटिंग तो राहुल की है। <laughs> देखा, मुझे पहले ही पता चल गया कि ये राहुल ने दिया है। अरे वाह, कितने सुंदर की चेन है इसके अंदर। इसे तो मैं अपने स्कूल में लेकर जाऊंगी अपने बैग में लगाकर। <laughs> कितने प्यारे प्यारे हैं। तुम्हारा बहुत ही ज्यादा शुक्रिया राहुल। अच्छा चलो अब बताओ भी कि मैंने सही गेस किया है कि नहीं। अरे आखिर मैंने तुम्हारा नाम लिखा था इसलिए तुम्हें पता चल गया कि वो मैंने दिया है। अरे राहुल तो हार गया। <laughs> अरे वाह, सोनम तो सब कुछ पहचानते हुए जा रही है। <laughs> चलो अब इसे भी रख देती हूँ, दूसरा खोल कर देखती हूँ। अभी तो कितना सारा गिफ्ट बाकी है, अब किसको खोलूँ? अरे अरे हाँ चलो इसे खोलती हूँ। ये तो काफी ज्यादा बड़ा है। चलो देखती हूँ इसके अंदर क्या हो सकता है। अरे अरे वाह, ये तो सैंडल, पर्स और टोपी है। <laughs> कितना सुंदर है ये। अरे लेकिन इसकी साइज कितनी ज्यादा बड़ा है, ये मैं कैसे पहनूंगी? कोई बात नहीं, जब मैं बड़ी हो जाऊंगी ना तब इसे जरूर पहनूंगी। <laughs> अरे लेकिन ये किसने दिया होगा, मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है। अरे अरे सोनम, तुम बिना कितनी बुद्धू हो। वो थोड़ी ना असली में पहनने वाला है, वो तो रबर इरेजर है। <laughs> अरे सच में मुनमुन, मुझे तो पता ही नहीं चला। <laughs> लेकिन हाँ बहुत ही अच्छा है ये। चलो अब इसे भी बाजू में रख देती हूँ। अब दूसरा गिफ्ट खोलूंगी मैं। अब कौन सा खोलूँ? हाँ चलो इसे ही खोल लेती हूँ। अरे वाह, ये कितना सुंदर दिख रहा है बाहर से, लेकिन किसने दिया होगा ये? इतना सुंदर पैकिंग आखिर कौन कर सकता है? अरे अरे हाँ, मेरे को कुछ याद तो आ रहा है। ये गिफ्ट कौन, चलो अंदर देखती हूँ पहले क्या है इसके अंदर, तब तो मुझे एकदम अच्छे से पता चल जाएगा। <laughs> और यहाँ सोनम एक एक करके अपना सारा गिफ्ट खोलने लगती है। अरे अरे वाह, ये तो क्लिप है। <laughs> अरे वाह, ये तो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद है और मुझे पता भी चल गया ये कौन दिया होगा। ये जरूर कृष्णा अंकल ने दिया है। <laughs> वो तो यहाँ पर है ही नहीं, वरना मैं उन्हें ढेर सारा शुक्रिया बोलती। <laughs> कितने प्यारे हैं ये, मैं इसे स्कूल में पहन कर जाऊंगी। चलो अब इसे रख देती हूँ। अब दूसरा गिफ्ट खोल कर देखती हूँ।
हाँ मैं तो थक गई, अब कौन सा खोलूँ? हाँ इसे ही खोलती हूँ, ये भी कितना ज़्यादा बड़ा है। <laughs> अरे लेकिन इसके अंदर क्या हो सकता है? कहीं चॉकलेट तो नहीं है? अरे वाह, तब तो मज़ा ही आ जाएगा। क्या है इसके अंदर? अरे अरे वाह, ये तो हेलो किटी का सेट है, कितना सुंदर है। अरे वाह, सोनम ने आखिरकार मेरा गिफ्ट खोल ही लिया। देखना उसे तो पता ही नहीं चलेगा कि ये मैंने दिया है, और उसे पसंद भी काफी आया होगा। <laughs> और सोनम के पापा से तो अच्छा ही है। <laughs> अरे ये कौन दे सकता है? अरे हाँ, ये तो मम्मी ने ही दिया होगा, हमेशा बोलती रहती है पढ़ो पढ़ो। अरे वाह, ये मम्मी ने ही दिया है। अच्छा मम्मी, ये आपने दिया है ना, मुझे पता चल गया। चलो इसे भी रख देती हूँ अब, है ना मम्मी, मैंने सही पकड़ा ना? अरे अरे हाँ सोनम, तुमने बिल्कुल सही बोला। <laughs> लेकिन तुम्हें कैसे पता चला आखिर? अरे भाई सोनम की मम्मी, इतना क्या खुश हो रही हो, गिफ्ट ही तो पहचाना है और तुम हार गई हो। हम्म, कुछ भी हो, लेकिन मेरी बेटी ने मेरा गिफ्ट पहचान लिया। चलो अब इसे खोलकर देखती हूँ, ये किसने दिया होगा इतना बड़ा। चलो देखती हूँ आखिर इसके अंदर क्या है। अरे लेकिन ये तो कल था ही नहीं। अरे वाह, सोनम बिल्कुल नहीं पहचान पाएगी। वैसे ये गिफ्ट पता है दीदी श्याम ने पसंद की है। जब मैं लाने गई थी ना तो श्याम ने उसी के ऊपर हाथ रखा था। <laughs> पता नहीं अपने लिए रखा कि सोनम के लिए। अरे सच में राधा, श्याम ना, श्याम तो बहुत ही ज्यादा समझदार हो गया है। <laughs> मेरा प्यारा श्याम। <laughs> अरे इसे खोलने में कितना टाइम लग रहा है, ये तो काफी बड़ा है, इसके अंदर क्या है? चलो देखती हूँ। अरे अरे ये क्या, ये तो बोर्ड है। <laughs> अरे ऐसा गिफ्ट तो मुझे श्याम ही दे सकता है, मतलब ये राधा आंटी ने दिया है। <laughs> अरे वाह, इससे खेलने में तो मजा ही आ जाएगा, है ना राधा आंटी? ये आपने और श्याम ने दिया है ना, मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया। आपका बहुत बहुत ज्यादा शुक्रिया। अरे श्याम, मुझे पता चल गया कि ऐसा गिफ्ट सिर्फ तुम ही दे सकते हो मुझे। <laughs> अरे मानना पड़ेगा सोनम, तुम तो बहुत ही ज्यादा समझदार हो। <laughs> गिफ्ट देखकर ही बता दे रही है कि किसने दिया होगा। बहुत ही ज्यादा अच्छे। चलो चलो अब बाकी के गिफ्ट भी खोलो, मुझे भी देखना है। वैसे राधा आंटी, आपका बहुत ही ज्यादा शुक्रिया इतना सुंदर गिफ्ट देने के लिए, मुझे सच में बहुत ही ज्यादा पसंद आया। <laughs>
अरे सोनम बेटा, मेरा गिफ्ट क्यों नहीं खोल रही है? मैंने कितने मेहनत से लाया है और सबसे अच्छा गिफ्ट मेरा ही होगा, देख लेना। <laughs>
<laughs> क्या सोनम के बाबा, उसे मेरा गिफ्ट सबसे अच्छा पहले ही लग चुका है, आप भी ना। अरे वाह, मुझे तो अपनी आंखों पर विश्वास ही नहीं हो रहा है, कितना सारा गिफ्ट मिल गया मुझे। <laughs> इससे तो मैं बहुत ही ज्यादा देर तक खेलूंगी। अरे लेकिन दो ही गिफ्ट बचा, चलो इसे भी खोलकर देखती हूँ। चलो पहले छोटे वाले से शुरुआत करती हूँ, तो देखती हूँ इसके अंदर क्या है। और यहाँ सोनम बाकी के गिफ्ट भी देखने लगती है। अरे वाह, ये भी कितना सुंदर दिख रहा है। अब तो बस गुल्लू रह गए और पापा, बस मुझे यही गेस्ट करना है।
अरे ये क्या है, इसके अंदर क्या हो सकता है? अरे अरे ये क्या, ये तो स्टिकर दिख रहा है। <laughs> अरे वाह, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है स्टिकर, वो भी दो दो हैं। ये तो ज़रूर गुल्लू ने ही दिया होगा, उसको भी बहुत ही ज़्यादा पसंद है और मैंने उसे बताया था कि मुझे भी चाहिए। <laughs> तुम्हारा बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया गुल्लू, ये तुमने ही दिया है ना? अरे सोनम, तुमने सही बोला, ये गिफ्ट मैंने ही दिया है तुमको। अरे हाँ गुल्लू, मुझे पता था कि ये गिफ्ट तुमने ही दिया है। <laughs> बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, तुम्हारा बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। चलो इसे भी अब मैं रख ही देती हूँ और आखिरी का गिफ्ट भी देख लेती हूँ। ये वाला तो सबसे ज़्यादा आसान है, पापा का ही होगा और किसका। <laughs> चलो खोल कर देखती हूँ इसके अंदर क्या है।
अरे लगता है सोनम ने तो मेरा गिफ्ट पहचान ही लिया सबसे पहले, क्योंकि ये मेरा गिफ्ट सबसे आखिरी में खोल रही है।
अरे वाह, चलो इसे खोल कर देखती हूँ। <laughs> जरूर पापा ने बहुत ही अच्छा गिफ्ट रखा होगा इसके अंदर। चलो खोलती हूँ जल्दी से इसे। अरे वाह, इसके अंदर क्या हो सकता है? अरे अरे वाह, इसके अंदर तो घोड़े हैं। <laughs> वो भी एक नहीं पाँच पाँच। <laughs> पापा ने तो मेरे दोस्तों के लिए भी ये खरीद लिया। <laughs> अरे वाह पापा, ये तो बहुत ही अच्छा है, आपका बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। अरे वाह, मेरे पास कितने सारे गिफ्ट जमा हो गए, आप सबका बहुत ही ज़्यादा शुक्रिया। Thank you दोस्तों तुम्हारा, thank you mummy papa, thank you aunty, आप सब बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं। चलो दोस्तों, अब हम सब खेलते हैं मिलकर, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। चलो मैं जाती हूँ, सबसे पहले घोड़े पर बैठूंगी, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। <laughs> लेकिन किस पे बैठूँ? अरे लेकिन चलो पहले खेल लेती हूँ। अरे नहीं, चलो पहले घोड़े पे ही बैठती हूँ। <laughs> और यहाँ सोनम अपने खिलौने के साथ खेलने लगती है।
अरे दीदी देखिए ना, सोनम कितनी ज्यादा खुश दिख रही है। <laughs> लेकिन इतने गिफ्ट तो मुझे कभी भी नहीं मिले। अरे हाँ राधा, तुम सही बोल रही हो, कितनी ज्यादा खुश है सोनम, मुझे भी खुशी हो रही है। अगली बार सोनम को और भी ज्यादा अच्छा गिफ्ट दूंगा। <laughs>
और यहाँ पर सोनम और उसके सारे दोस्त बैठकर खेलने लगते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thank you for watching.